तो my dear student, आज की इस वीडियो के माध्यम से BA 5th semester hindi के सेकेंड पेपर का जो पूरा का पूरा मॉडल पेपर, question paper वो प्रस्तुत करूंगा और आपको दिखाऊंगा कि कैसा पेपर आता है ba 5th semester hindi का, और ऐसे इसमें से कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जो परीक्षा में बार-बार रिपीट हो रहे हैं, इस बार भी आएंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, तो वीडियो को कंप्लीट देखते रहिएगा और कॉपी पेन लेकर बैठ जाइए। ये जो क्वेश्चन मैं आपको बताऊँगा इस मॉडल पेपर पे जो परीक्षा में बार बार रिपीट हुए, इस बार आने की संभावना वही बताऊँगा, और इन सभी प्रश्नों का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी भी जानकारी हम आपको दे देंगे, ठीक है। लेकिन सबसे पहले महत्वपूर्ण प्रश्न जानेंगे। देख लीजिए, बी ए सेमेस्टर फिफ्थ है, वर्ष प्रीवियस ईयर का मॉडल पेपर है, हालांकि अभी 2024 चल ही रहा है। सब्जेक्ट आपका हिंदी है। प्रश्न पत्र यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है हिंदी का राष्टीय काव्य। जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो हिंदी का राष्टीय काव्य से जुड़े आएंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। यहाँ पर समय दिया जाएगा जितने भी घंटे का आप लोगों को मिलेगा प्रश्न का उत्तर देने के लिए, एग्जाम का टाइम, और 75 का पूर्णांक होता है लगभग लगभग सभी यूनिवर्सिटी में। सबसे पहले खंड आ आएगा, खंड आ में आपको अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, और अति लघु उत्तरीय प्रश्न का उत्तर देने से पहले यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं, कितने क्वेश्चन करना है, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, ये यहाँ पर लिखा होता है, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का कि मैथिली शरण गुप्त जी किस काल के कवि हैं, और ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। मैथिली शरण गुप्त से जुड़े क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि मैथिली शरण गुप्त जी एक राष्ट्रीय कवि का मतलब कि राष्ट्रीय कवि हैं, मतलब कि इन्होंने बहुत सारी रचनाएं देश के ऊपर लिखी हैं, देश के प्रोत्साहित के ऊपर, या फिर आप लोग कह सकते हैं देश के हित में, ठीक है, देश को लेकर बहुत सारी रचनाएं रची हैं। इसलिए ये जो है वो मैथिली शरण गुप्त जी एक राष्ट्रीय कवि भी हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे। और मैथिली शरण गुप्त जी द्विवेदी युग के प्रमुख कवि हैं, ध्यान रखेंगे। यहाँ पर किस काल की बात हो रही है, तो द्विवेदी काल यानी द्विवेदी युग के कवि हैं। अगला प्रश्न है कि हम कौन थे, क्या हैं, क्या होंगे, अभी पंक्ति के रचनाकार कौन है और किस शीर्षक कविता से उद्धृत है। मतलब कि ये जो हम कौन थे, क्या हैं और क्या होंगे, ये जो लाइन है, ये जो पंक्ति है, ये कौन से लेखन की है और इसको लिखने वाले कवि कौन है, ठीक है, उनका नाम लिखना, हालांकि क्वेश्चन नहीं आएगा, इग्नोर कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि सिखों के दसम गुरु का नाम क्या है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए, आने को पूरी उम्मीद है, ठीक है, ओके, नोट कर लीजिए तुरंत। अगला क्वेश्चन भी गारंटी वाला है, ये वाला घ नंबर, हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? तो हिंदी का प्रथम महाकाव्य आप लोगों को मालूम होगा, नहीं मालूम तो सुन लीजिए, पृथ्वीराज रासो। हिंदी का प्रथम महाकाव्य है पृथ्वीराज रासो, जो कि चंदर बरदाई ने लिखा था, इस बात को ध्यान रखेंगे, रामबाण प्रश्न नोट कर लीजिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अरुण या मधुमेह देश हमारा गीत किस नाटक से लिया गया है और किस पात्र द्वारा गाया गया है? तो ये क्वेश्चन बहुत कम आएगा, इसलिए मेरे हिसाब से इसको इग्नोर कर सकते हैं आप लोग, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि कीर्त रश्मियों को दिव्य दाह क्यों और किसने कहा है, ये भी बहुत कम आने को उम्मीद, इसको भी इग्नोर कर सकते हैं। जिस भी क्वेश्चन की सबसे ज़्यादा उम्मीद होनी आने आने के एग्जाम में या फिर पूछे गए पिछले वर्षों में, उनको मैं आपको ज़रूर बताने का प्रयास करूंगा। जिनके कम उम्मीद है आने के, उनको मैं आपको नहीं बताऊंगा, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला है कि भारत जय विजय करे शीर्षक कविता में भारत माता के चरण जुगल को धोने वाले सागर की स्तुति में क्या अर्थ छिपा है, ये भी क्वेश्चन बहुत कम है उम्मीद आने की, ठीक है। आपकी इच्छा तो तैयार कर सकते हैं, मेरे हिसाब से इग्नोर कर सकते हैं। अगला महत्वपूर्ण शायद हो सकता है एग्जाम में आ जाए, आओ बच्चों तुम्हें दिखाए झांकी हिंदुस्तान की गीत किस फिल्म का है, जो कि एक प्रश्न महत्वपूर्ण है। देश रंगीला रंगीला गीत के रचनाकार कौन है, नाम बताइए, महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है, ठीक है, दोनों। खूनी हस्ताक्षर कविता किस स्वतंत्रता सेनानी की चर्चा की गई, ये भी क्वेश्चन बहुत कम आता है, तो इसको भी इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अति लघुत्तरीय में जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है या जब पिछले साल पूछे गए हैं, जो बार बार आ रहे हैं, उनकी जानकारी मैंने आपको दी, ठीक है। देखिए मेन होता है कि क्वेश्चन की सही जानकारी होना कि कौन से प्रश्न आने की संभावना है, ताकि उन्हीं प्रश्नों का उत्तर हम तैयार करें, ठीक है, वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। उसके बाद आ जाएंगे हम खंडबा की ओर, ठीक है। खंडबा में आपको लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और लघु उत्तरीय प्रश्न का उत्तर करने से पहले यहाँ भी आपको दिशा निर्देश दी जाती है, इनको पढ़ लेना है। तो सबसे पहले आप लोगों को मालूम होगा हिंदी चाहे फर्स्ट हो, चाहे सेकेंड, चाहे थर्ड, चाहे फिफ्थ सेमेस्टर हो, हर सेमेस्टर में आपको एक पैराग्राफ दिए, मतलब कई चार पैराग्राफ दिए जाएँ जाते हैं, या फिर कहीं कहीं पर कुछ यूनिवर्सिटी में छः भी पैराग्राफ दिए जाते हैं। उन पैराग्राफ में से किन्हीं तीन पैराग्राफ या तीन जो आपको पद्यांश गद्यांश दिए जाते हैं उनके संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती है, ठीक है। तो यहाँ पर एक अवतरण दिया गया है, यानी कि लाइन्स दी गई है, पैराग्राफ दिया गया है, जिसका आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या करना है। लिखा है कि साफ संदर्भ व्याख्या कीजिए, अरुण यह मधुमेह देश हमारा, ये पूरी लाइन यहाँ तक आपको पहले संदर्भ लिख लेना है कि ये जो है आपने नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में आप तो संदर्भ में अच्छे पे लिखा होगा, और संदर्भ में यही लिख देना कि ये भाई प्रस्तुत पद्यांश गद्यांश जिस भी लेखन से लिया गया उसका नाम और इसके राइटर कौन है, लेखक कौन है, उसके बाद प्रसंग में क्या मेन इसमें है, उसके बाद इसका मतलब लिख देना हिंदी में व्याख्या करके, ठीक है। बस यही करना होता है और आप लोग स्मार्ट जानते हैं, ठीक है। और जो पैराग्राफ होता है इसकी कोई भी गारंटी नहीं ली जा सकती है, और ना हम आपको बताएंगे कि ये प्रश्न हंड्रेड परसेंट आएगा या फिर ये पैराग्राफ हंड्रेड परसेंट आएगा, क्योंकि इसमें होता ये है कि हमेशा चेंज होते रहते हैं, ठीक है। तो ये आप अपने अनुसार अपने जो सीरीज है क्वेश्चन बैंक है उसके अनुसार तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। ओके, ये तो पैराग्राफ वाला पोर्शन देखिए यहाँ पर एक ये दिया गया है और अथवा करके दूसरा भी दिया गया है। जैसे कि ऊपर वाले के बारे में नॉलेज नहीं है आपको तो दूसरा लिख सकते हैं, दूसरा वाले का नहीं नॉलेज है तो ऊपर वाला लिख सकते हैं। उसके बाद आपको अगला प्रश्न दिया गया है, ये भी संदर्भ सहित व्याख्या करने के लिए, तो इसमें भी आपको पहला पैराग्राफ दिया गया है, उसके बाद दूसरा पैराग्राफ दिया गया है, ठीक है। दो यहाँ पर हैं जिसके बारे में अधिक जानकारी वो आप लोग उसका संदर्भ सहित व्याख्या कर सकते हैं। उसके बाद आ जाएंगे हम क्वेश्चन की ओर।
पहला प्रश्न है, ठीक है, और ये लघुत्तरीय के प्रश्न है, अभी तक संदर्भ सहित व्याख्या चल रहा था, अब क्वेश्चन आ गए हैं, ठीक है, तो ध्यानपूर्वक सुनेंगे। पहला प्रश्न है कि मेरी देश की धरती सोना उगले देश का केंद्रीय भाव अपने शब्दों में लिखिए। ये महत्वपूर्ण प्रश्न साबित हो सकता है, इसको आप बना बना के भी लिख सकते हैं, एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, नोट कर लीजिए, नब्बे परसेंट उम्मीद है प्रश्न फंस जाएगा। अगला प्रश्न है कि तुम, तुम्हें नमन शीर्षक कविता के अनुसार गांधी जी के व्यक्तित्व की पांच विशेषताओं पर प्रकाश डालिए, यानी कि गांधी जी का जो पर्सनालिटी थी, इनका जो व्यक्तित्व था, जो किसी के सामने प्रस्तुत होने का, बात करने का कल्चर, इन तो इसके बारे में आपको लिखना है। तुम्हें नमन शीर्षक कविता के अनुसार वो भी लिखना है, ठीक है। ये भी हंड्रेड परसेंट तो नहीं कहेंगे, लेकिन सत्तर परसेंट उम्मीद है प्रश्न फंस सकता है, लेकिन गांधी जी से जुड़ा एक दो प्रश्न आएंगे तय हैं। अगला भी महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि हमेशा रिपीट हुआ, आल्हा खंड की भाषा शैली पर प्रकाश डालिए, यानी कि जो आल्हा खंड है ये किस भाषा में लिखा गया, इसकी भाषा क्या है, उसके बारे में लिखना भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, नोट कर लीजिए। अगला है कि कर्मवीर कविता के भाव तथा शिल्प पक्ष की विवेचना कीजिए। तो कर्मवीर जो कविता है इससे संबंधित प्रश्न पिछले वर्षों में भी पूछे गए हैं, तो इस बार भी आने की संभावना, तो इसको भी नोट कर सकते हैं। और अगला जो आप लोग हर इंडिपेंडेंस डे, रिपब्लिक डे पे आप लोग ये प्यारा सा गीत गाते हैं, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा, तो ये कविता का भावार्थ आपको लिखना, मतलब इसका मतलब अर्थ लिखना है बस, ठीक है। हालांकि कि हमेशा नहीं आता, लेकिन महत्वपूर्ण है, तो अस्सी परसेंट मान के चलते कि आ सकता है क्वेश्चन, ठीक है। तो ये लघु उत्तरीय में से जो भी क्वेश्चन आ सकते थे उनकी जानकारी दी। अब आ जाएंगे हम खंडसा की ओर। खंडसा में आपको देखने को मिलेंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जिनको आप लोग विस्तृत उत्तरीय भी बोलते हैं, ठीक है। और इन भी प्रश्नों का उत्तर करने से पहले यहाँ पर दिशा निर्देश दी जाएंगी। जब भी आपको पेपर मिलेगा तो यहाँ पर लिखा रहेगा हर पेपर में कि कितने क्वेश्चन करना है, कितने शब्दों में उसका उत्तर लिखना है, ये पढ़ लिया करिए, ठीक है। और पहला प्रश्न जो कि एक रामबाण प्रश्न है, नोट करिए तुरंत के तुरंत। मैथिली शरण गुप्त हिंदी के राष्ट्रीय कवि हैं, स्पष्ट कीजिए किस वजह से हैं, इसके बारे में आपको अष्ट, ठीक है, स्पष्टीकरण करना है, मतलब कि क्लियर लिखना है, ठीक है। तो बहुत ही रामबाण प्रश्न है, हंड्रेड परसेंट फंसने वाला क्वेश्चन है, नोट जरूर करके जाइए। अगर आप लोग पाँच से दस नंबर पक्का करना चाह रहे हैं तो इस प्रश्न का उत्तर जरूर से जरूर तैयार करके जाइएगा, नोट कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट वाला है रामबाण। अगला क्वेश्चन की राष्ट्रीयता की भावना विकसित करने में हिंदी फिल्मों की क्या भूमिका है, उदाहरण से समझाइए, ठीक है। ये भी क्वेश्चन हमेशा तो नहीं आता है, लेकिन कुछ परीक्षाओं में पूछा गया है, तो इसको भी थोड़ा बहुत तैयार कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन रामबाण है, निराला। निराला जी का पूरा नाम है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। एक विद्रोही कवि हैं, सिद्ध कीजिए इसके बारे में। तो एक विद्रोही कवि इनके बारे में लिखना, लेकिन सेम टू सेम क्वेश्चन जरूरी नहीं किया है, निराला फिर फिर जुड़ा क्वेश्चन अन्य कोई आ सकता है, ठीक है। तो इस बात को भी ध्यान रखेंगे, नोट कर लीजिए, महत्वपूर्ण है निराला जी के जीवन परिचय, उनकी कृतियाँ, इनकी जो देश के प्रति या जो रचनाएं लिखे हैं या फिर राष्ट्रीय काव्य जो इन्होंने लिखी हैं उसके बारे में आपको तैयार कर लेना, ठीक है। बस फंस जाएगा परीक्षा में प्रश्न। अगला कि भूफड़ की कविता में राष्ट्रीय भावना की अभिव्यक्ति हुई है, तर्क सहित विवेचना कीजिए। तो भूफड़ जी भी एक कवि हैं, इनसे जुड़ा क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता है। तो इस प्रश्न का उत्तर आप तैयार भी कर सकते हैं और इग्नोर भी कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये रहा पूरा का पूरा मॉडल पेपर, यहीं पर समाप्त होता है। जब भी परीक्षा आप देने जाएंगे तो कुछ आपको इसी प्रकार का मॉडल पेपर, question paper आपको आपकी परीक्षा में देखने को मिलेगा। जो जो मॉडल पेपर, इस मॉडल पेपर से आपकी परीक्षा में प्रश्न आ सकते थे, जिनके आने की संभावना, उनकी जानकारी मैंने आपको दे दी। और जो जो मैंने आपको बताया प्रश्न, इनका उत्तर जरूर तैयार करें। बाकी हमारी जो महासंग्राम वीडियोज हैं जिनमें क्वेश्चन आंसर आपको पूरे मिलेंगे, वो क्लासेज मैंने डाल दी है और, और भी पढ़ जाएंगी, तो आप लोग उनको ज्वाइन कर लीजिए। और आपका अपना ही चैनल success2u सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Telegram व्हाट्सएप का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पड़ा है, तो आप लोग जाके ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर आपको पीडीएफ क्वेश्चन आंसर की मिलती रहे। आपका अपना ही चैनल तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, ठीक है। और अभी के लिए इन सभी प्रश्नों का उत्तर अगर आप सर्च करना चाह रहे हैं तो इंटरनेट पर सर्च कर सकते हैं, वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। इसी तरह हर सब्जेक्ट के मॉडल पेपर के महत्वपूर्ण प्रश्न अगर आपको जानना है तो कमेंट में सब्जेक्ट का नाम लिख दीजिएगा और आप लोग, अ, कौन से सेमेस्टर के बता दीजिएगा, हम आपको वीडियोज के जरिए मा-, बता देंगे कि मॉडल पेपर से कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न जो बार-बार आए हैं इस बार भी आएंगे, ठीक है। मिलते हैं आपको एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।